एनआरसी को NPR से वो अलग करने को तैयार नहीं है। आप लगातार एनआरसी और NPR को अलग अलग बताते हैं। अगर अलग अलग है तो फिर Assam को NPR से क्यों अलग रखते हैं भाई? Assam में भी NPR कर लेते फिर।
बिल्कुल।
वहाँ शर्तें विशेष क्यों लागू कर दिया आपने? भाटिया जी बोलिए।
चलिए, मैं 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 आपको बताता हूं, मैं आपको बताता हूं। देखिए, सबसे पहले तो आपने कहा NPR, तो एन से इनके लिए नानी, पी से पोशाक और नानी पोशाक रजिस्टर इन्होंने बता दिया। यहां पे भी धर्म को ले आए। लेकिन मैं पहले दर्शकों के लिए जो जानकारी आवश्यक है वो देना चाहूंगा। अमित शाह जी ने भी कहा, प्रकाश जावड़ेकर जी ने भी कहा, NPR इसलिए होता है और ये कानून के तहत लाया जा रहा है। कांग्रेस की सरकार ने भी किया था, जैसा आपने कहा 2010 और 11 में। यह है कि यूजुअल रेजिडेंट कौन है जो छह महीने से हमारे देश में है और आगे छह महीने भी रहेगा। रोहित जी, ये वॉलेंट्री है, इसमें कोई प्रूफ नहीं मांगा जा रहा है, बायोमेट्रिक नहीं हो रहा, कोई दस्तावेज नहीं मांगे जा रहे। इसकी आवश्यकता क्यों है? इसकी आवश्यकता इसलिए है कि जब सरकार अपनी पॉलिसी फ्रेम करे तो जो लाभार्थी हैं उन तक लाभ पहुंचे, जैसे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। हमारी ईमानदार सरकार में एक रुपया अगर केंद्र सरकार का है तो पूरा एक रुपया लाभार्थी तक पहुंचता है। इससे पहले एक रुपया चलता था, दस पैसे पहुंचते थे या पंद्रह पैसे पहुंचते थे।
भाटिया जी, भाटिया जी सॉरी टू से, आप जो जानकारी दे रहे हैं सर, सुनिए ना एक सेकंड सर, एक सेकंड सर, एक सेकंड भाटिया जी प्लीज एक सेकंड।
चौथी बात, जब चर्चा NPR पे हो रही है तो एनआरसी लाया जा रहा है।
आप बड़े काबिल वकील हैं सुप्रीम कोर्ट के सर, और अपनी पार्टी के बड़े काबिल प्रवक्ता भी हैं, लेकिन जो सारी जानकारियां हम ऑलरेडी टीवी पे चला रहे हैं, अमित शाह का इंटरव्यू कल डेढ़ घंटे चलता रहा, अमित शाह के बयान में जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो आपसे सवाल पूछने के पहले जो रिपोर्ट दिखाई उसमें दिखा दी।
हाँ हाँ बताइए।
वो सारे पहलू जो आप बता रहे हैं कि NPR और एनआरसी में फर्क करते हैं, वो पॉइंटर्स नीचे लगातार स्क्रीन पे चल रहे हैं सर, फिर भी आप परिभाषा बता रहे हैं।
नहीं, आपने जो नहीं दिखाया वो मैं बता सकता हूं।
मैं सवाल पूछ रहा हूं, असम में क्यों नहीं किया NPR?
रोहित जी एक मिनट, दो दो मिनट मुझे भी दे दीजिए, बीस, हाँ मैं बताता हूं आपको, उस पर भी उत्तर दूंगा, मैं कहीं नहीं जाऊंगा।
असम में भी कर लीजिए ना फिर, उसका जवाब तो दीजिए।
हाँ, Assam में, Assam में क्योंकि एनआरसी की प्रक्रिया चालू है, सर्वोच्च न्यायालय की निगरानी में हो रही है और एनआरसी की प्रक्रिया में कोई दखल ना आए तो सर्वोच्च न्यायालय की जब तक अनुमति ना हो वहां पे कोई और प्रक्रिया चालू नहीं हो सकती है। इसका स्पष्ट जवाब है। सर्वोच्च न्यायालय चाहेगा तो वहां पे अनुमति देगा और बाकी जो कानून प्रक्रिया है वो वहां भी लागू हो जाएगी। मैं समझता हूं इससे स्पष्ट उत्तर नहीं दिया जा सकता। लेकिन अब एक दो बातें और महत्वपूर्ण है जो आपके चैनल ने नहीं दिखाई। रोहित जी, इतना समय मुझे जरूर दीजिए कि मैं अपनी बात रख सकूं। देखिए, आए मनोजीत मंडल जी, इन्होंने वो पहली बात तो सेक्शन नहीं है, रूल चार की बात करी, लेकिन दर्शकों को गुमराह करते हुए इन्होंने ये नहीं बताया कि ये जो रूल चार है ये एनआरसी के लिए है, NPR के लिए नहीं है। दूसरी बड़ी बात, एनआरसी जब लागू होगा ये रूल सिक्स कहता है और ये स्पष्ट कहता है एनआरसी की प्रक्रिया तभी हो सकती है जब एक नोटिफिकेशन कर दे सरकार। ऐसा कोई नोटिफिकेशन आया ही नहीं है, तो तुलना क्यों करी जा रही है कि NPR ही एनआरसी है?
गौरव जी, आपने उनकी बात ध्यान से सुनी नहीं।
तीसरी बड़ी बात, 2010 और 2011 में
उन्होंने अपना डर ज़ाहिर किया कि आप NPR के डेटा को एनआरसी के लिए इस्तेमाल कर लेंगे। उनको लग रहा है कि वो अपनी जानकारी किसी और मामले के लिए आपको देंगे, लेकिन आप उस जानकारी के तहत यह तय कर लेंगे कि मनोजीत घुसपैठिए हैं या नहीं है।
तो कल,
उन्होंने यह डर ज़ाहिर किया।
चलिए मैं इसका भी उत्तर दे देता हूं। क्या कल देश के गृह मंत्री अमित शाह जी ने यह बात नहीं कही कि जो NPR का डेटा है वो अलग है? जब इन्होंने उसे एनआरसी से जोड़ने की कोशिश करी तो गृह मंत्री ने स्पष्ट कर दिया कि एनआरसी से इसका कोई लेना देना नहीं है। और दूसरी बात, अभी आधार की बात आ रही थी, आधार, CAA, NRC, NPR ये सब अलग अलग हैं, लेकिन सबको जोड़ दीजिए, खिचड़ी बना दीजिए, रायता फैला दीजिए, जनता को डरा दीजिए। क्यों? क्योंकि मोदी जी कर रहे हैं। अरे जब कानून के तहत पी चिदम्बरम साहब ने कहा था कि NPR की प्रक्रिया पूरे देश में सफल हो चुकी है, तब लेफ्ट समर्थन कर रही थी, बाहर निकल के हो हल्ला क्यों नहीं किया?
ठीक है, ओके,
क्या ये पूछा नहीं जाएगा? और आधार पे एक और बात बता दूं, आधार बिना कानून के, जो बिना लेजिस्लेशन के पार्लियामेंट में लिया जा रहा था, उसको कानूनी प्रक्रिया के तहत लाने का काम लेजिस्लेशन लाके ये हमारी पार्टी ने किया।
हम्म, ठीक है, चलिए sir,
उसमें जो डेटा आता है वो कॉन्फिडेंशियल होता है रोहित जी, इसलिए आधार अलग है, NPR अलग है।
okay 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 okay.